प्रांस के पूर्वर राश्ट्रपती फ्रांस वा उलांद द्वारा राफेल डील पर नया खुलासा करने के बाद से कॉंग्रिस और भी ज्यादा हमला वर हो गई है इस डील में अनलंबानी की एंश्री को लेकर खुलासा होने पर कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांदी ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी पर सबसे बड़ा हमला बोला है उन्होंने कहा है कि राफेल डील पर प्रधान मंत्री ने देश को धोका दिया है उन्होंने बंद दर्वाज़े के पीछे निजी तोर पर दखल देकर राफेल डील करवाई रहुल गांदी ने बाकाइदा एक ट्वीट भी किया है कि प्रधान मंत्री ने बंद दर्वाजे के पीछे निजी तोर पर राफेल डील पर बात की और इसमें बदलाफ कराया और ये ट्वीट भी हम आपको दिखा रहे हैं कि फ्रांसवा ओलांद को धन्यवाद हम सब जानते हैं कि उन्होंने दिवालिया अनिल अमबानी के लिए अर्वो डॉलर्स की डील कराई प्रधान मंत्री ने देश को धोका दिया है उन्होंने हमारे सैनिकों की शहादत का अपमान किया है